अच्छ न पहले देखने के लिए हाई दोस्तों, वेलकम टू अवर चैनल लिबा के घरेलू नुस्खे दोस्तों, आज कल ज़्यादा तर लोग बहुत कम उम्र में ही बीमार पड़ने लगे हैं इसलिए हमें सेहत्मन जिन्दगी गुजारने के लिए कुछ न कुछ जरूर करना चाहिए जैसे वाकिंग, स्विमिंग, योगा, स्पोर्ट्स और जिम वगएरा लेकिन अगर किसी वज़ाई से आप इन में से कुछ भी नहीं कर पाते हो तो आज हम आपके लिए एक ऐसी एकसरसाइस बताने जा रहे हैं जिसे स्किपिंग यानी रसी कुदना भी कहते हैं जिसे रोजाना करने से आपको वो सब फायदे मिलेंगे जो किसी को एकसरसाइस करने से मिलते हैं और जादातर लोग इसे सिर्फ लड़कियों का एक खेल समझते हैं लेकिन शायद आप सभी लोग स्किपिंग के फायदों के बारे में नहीं जानते होंगे अगर आप इसके फायदों के बारे में जान जाओगे तो कल से ही स्किपिंग करना शुरू कर दोगे तो चलिए जानते हैं अगर हम इस exercise को रोजाना करेंगे तो इससे हमें कौन-कौन से फायदे होंगे जो हमें सहतमन्द और फिट रखने में हमारी मदद करेंगे दोस्तों स्विमिंग एक ऐसी exercise है जिसे सबसे अच्छी exercise माना गया है जिसमें शरीर के एक-एक हिस्से की exercise हो जाती है लेकिन जो लोग नियमित रूप से swimming नहीं कर सकते तो वो लोग skipping करके भी swimming से होने वाले सारे फायदे पा सकते हैं जिसके लिए ना आपको कहीं जाने की जरूरत है और ना ही फीज भरने की जरूरत बलकि इसे आप बहुत ही कम जगा पर बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं अगर आप अपने शरीर की चर्वी को कम करना चाहते हैं तो सुभा और शाम 20-25 मिनट skipping किया करें ऐसा करने से शरीर में जमी एक्स्ट्रा चर्वी आहिस्ता आहिस्ता खत्म होने लगती है जिसके बाद शरीर स्लिम और आकरशित दिखने लगता है skipping करने का एक सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इससे आपके दिल का blood circulation बहुत अच्छा हो जाता है जिससे आपका दिल स्वस्त और मजबूत हो जाता है और इस वज़े से heart attack का खत्रा बहुत ही कम हो जाता है और साथ ही साथ ये दिमागी तनाव को भी कम कर देता है लेकिन अगर आपको पहले से ही दिल से जुड़ी कोई भी बिमारी है तो अपने डॉक्टर की सलाख के बगएर इस exercise को ना करें अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों की height अच्छी रहे तो उन्हें बच्पन से ही skipping करने की आदट डालें ऐसा माना जाता है कि लंबे अर्से तक नियमित रूप से skipping करने से height बढ़ती है रोजाना सुभो और शाम खाली पेट skipping करने से body का blood circulation बढ़ता है जिसकी वज़ाए से शरीर में पसी ना निकलने से तोचा से जुड़ी छोटी मूटी बहुत सी बिमारियों से छुटकारा मिल जाता है और तोचा में निकार और चेहरे पर एक कुद्रती चमक आ जाती है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मैं उमीद करता हूँ कि आज का यह वीडियो आपके लिए जरूर फायदे मन्द होगा लाइक करें अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा कमेंट करें अगर आपका कोई सजेशन या सवाल हो शेयर करें दूसरों के साथ भी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन घरेलू नुस्खों का फायदा उठा सकें सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल लिबा के घरेलू नुस्खे को और बिल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली अगले वीडियो के लिए आपको सबसे पहले पता चले